अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज है फ्राइडे का दिन और मैं सुबह सुबह उठ के बच्चों का सब कुछ रेडी कर रही थी। टिफ़िन भी सब रेडी कर दिया था मैंने, लेकिन मैंने बहुत लेट से फ़ोन चेक किया तो बच्चों के सुबह में ही फ़ोन में मैसेज आया था स्कूल से कि आज उनको स्कूल हॉलीडे है, सस्पेंड हुए हैं क्लासेस, क्योंकि बहुत बारिश हो रही है यहाँ पर। तो फिर मैंने और मेरी बड़ी बहन ने सोचा कि हम लोग मम्मी के घर जाएंगे एक दो दिन रहने के लिए, तो वही तैयारी कर रहे थे। मम्मी का घर वॉकेबल डिस्टेंस में ही है, बहुत करीब में है, तो मैं कुछ ज़्यादा लेकर नहीं जा रही हूँ, बस आमना की चीज़ें हैं जो ज़रूरी है। बाकी तो मुझे घर को आना ही पड़ेगा एक दो बार बिल्लियों की वजह से, तो तब मैं बड़े बच्चों का और मेरा सब कुछ कर लूँगी। इसीलिए सिर्फ आमना के डायपर, वेट वाइप्स, उसके एक दो जोड़ी कपड़े, थोड़ी दवाई, बस बेसिक्स चीज़ें रख रही हूँ। मेरी मम्मी की थोड़ी तबीयत ख़राब है, उनके हाथ को कुछ लग गया है। आ, मेरी बड़ी बहन उनको बहुत दिन से अपने घर पे बुला रही है, बट मम्मी डैडी कहीं नहीं जाते हैं, तो मैं और दीदी सोच रहे थे कि हम ही जाकर थोड़े दिन रहकर उनको रेस्ट देंगे। थोड़े दिन तो नहीं, शायद संडे तक रहेंगे हम। आ, तो वही जा रहे हैं। तो मैंने मेरा चार्जर, फ़ोन और फिर दवाइयाँ सब रख ली हैं। बुरहानुद्दीन के आई ड्रॉप और फिर वो जो उंगली को उसको मार लगा था वो भी मैंने रख लिया याद से। आमना को एक दो दिन से खांसी हुई है तो उसकी भी दवाई रख रही हूँ। मौसम इतना चिली है यहाँ पर तो बच्चों को सर्दी खांसी लगे ही रहता है। फिर एक एक्स्ट्रा टॉवल भी रख लिया है मैंने जस्ट इन केस, ऐसे तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी आमना का टॉवल रख लिया है। मैंने बच्चों को अभी तक बोला नहीं है कि हम लोग जा रहे हैं नानी के घर रहने के लिए, वरना एक्साइटमेंट में मेरे आगे पीछे घूम के मुझे कुछ भी करने नहीं देंगे। बार बार पूछ रहे थे कि ये क्यों रख रहे हो तुम, तो फिर मैंने अब भी उनको बताया जस्ट कि हम नानी के घर जा रहे हैं, तो दोनों एक्साइटिंगली उठ गए थे। आ, फिर ये बुरहानुद्दीन की दवाई है वो भी रख रही हूँ। और अभी बच्चों को ट्यूशन जाना है दोनों बड़ों को, और उनको दो ट्यूशन कंटिन्यूस है, जाने का बिल्कुल भी मन नहीं उनका। तो मैंने कहा उनको ठीक है तुम ट्यूशन जाके आओ, फिर मैं आमना को इधर सुला लूँगी, फिर आमना उठने के बाद हम जाएंगे। मुझको कुछ इतना टेंशन नहीं था पैकिंग का, अगर कोई दूर जाना है तो फिर याद से रखना पड़ता है बच्चों की सब चीज़ें। अभी तो मैं फटाफट जो भी याद आ रहा था बस वही रख रही थी। मैंने मेरे एक जोड़ी कपड़े ले लिए नेक्स्ट दिन सुबह में पहनने को, एक नाइटी, और फिर अभी नहा के पहनने के लिए मैंने ये ड्रेस निकाल लिया है। आज जुम्मा भी है तो मुझे फटाफट नहाना पड़ेगा, बच्चे तो ऑलरेडी सुबह में ही नहा लिए सर पे से। मैं आमना को नहला के फिर मैं रेडी हो जाऊंगी। अगर मायका दूर रहा, कोई दूसरे गांव में रहा तो फिर आ, हम लड़कियां जाके रहते हैं, बट अभी इतने नज़दीक है तो हम मम्मी के घर कभी जाते ही नहीं रहने के लिए। वो इतना बुलाते रहते हैं मुझे, मेरी बहन को। मेरी बहन भी यहीं पर ही रहती है नज़दीक में। हम वो बुलाए तो हम बस एक पंद्रह बीस मिनट जाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एक दो घंटे जाकर मिल के आ जाते हैं।
तो मम्मी भी बहुत दिन से बुला रहे थे, उनकी तबीयत भी ख़राब थी तो मैंने और दीदी ने सोचा कि अभी जाके एक दो तीन दिन आराम से रहेंगे उनके साथ। फिर सब पैकिंग करके मैं बच्चों को लंच दे रही थी। मैंने फीकी दाल, चावल और मटन मसाला बनाया बनाया था। मम्मी ने मड़की का सालन और चपाती दे के भेजे। और रोज़ कुछ ना कुछ मेरे लिए भेजते ही हैं वो, जो भी वो बनाते हैं घर पे। बुरहान ने तो दाल, चावल और सालन खाए थे। इंसिया को चपाती चाहिए था जो मम्मी ने भेजा है तो चपाती, मड़की और वो मटन खा रही थी। अभी वो लोग खाकर ट्यूशन चले जाएँगे। वो लोग आने के बाद फिर हम मम्मी के घर जाएँगे। इतनी ठंडी है, मैं इंसिया को बोल रही थी जैकेट पहनो, लेकिन ये बच्चों को पहनना नहीं रहता है, उनको बारिश में भीगना, ठंडी में रहना बहुत पसंद है। अच्छा तो जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, मैं मेरे मम्मी के घर पे हूँ तो बहुत डिस्टर्बेंस है आजू बाजू प्लीज़ बेयर कीजिए। मेरे घर पे मैं आराम से बैठ के वॉइस ओवर करती हूँ, बट यहाँ पर इतने लोग हैं, मेरे बहन, उसके बेटा, मेरे बच्चे सब मिल के इतना आवाज़ कर रहे हैं। आ, तो मैंने मेरे क्रीम्स और सनस्क्रीन सब रखना भूल गई थी। आ, तो मैंने फटाफट से वो भी रख लिया और मेरी ये फेवरेट लिपस्टिक है ये मेरे को रोज़
ये लिपस्टिक के मैंने दो बॉटल्स फिनिश कर दिए सेम शेड के। पता नहीं ये शेड का नाम क्या है, मुझे दिख नहीं रहा है यहाँ पर। बट ये बहुत मेरे स्किन टोन को तो बहुत कॉम्प्लीमेंट करती है। मैं जहाँ पर भी बाहर भी जाना है या फिर घर पे भी मैं लगाते ही रहती हूँ इसको। और फिर ये छोटा सा सनस्क्रीन रख लिया है मैंने। वैसे तो कुछ ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मुझे कहीं बाहर तो जाना नहीं पड़ेगा, बट इन केस अगर ज़रूरत पड़ गई, इसीलिए मैंने छोटा सा रख दिया है। फिर मैंने सोचा कि मैं मेरे बैंगल्स चेंज कर लूँ। मैं दो गोल्ड के बीच में एक रेड पहन रही थी, उसमें से भी एक दो टूट गए हैं, तो मैं सोची कि मैं दो रेड के बीच में एक गोल्ड डालूँगी, मम्मी को अच्छा लगेगा मैं ऐसे सब पहन के रहूँगी तो इसीलिए फिर मैं चेंज कर रही थी। अच्छा तो जिस बैग में मैंने सब पैक कर लिया है, वो जो बाजू ग्रे में है, वो मेरी फ्रेंड ने मुझे दिलाया था जब मैं अमेरिका गई थी, अब से एक आठ साल पहले कुछ। तो जाते बराबर उसने मुझे वो दिलाया था। मैं जब भी वो बैग देखती हूँ मुझे उसी की याद आती है कि बहुत यूज़फुल है वो। मैं जहाँ पर भी जाती हूँ वो लेकर ही जाती हूँ। फिर मैं बच्चों के नेल्स कट कर रही थी, मेरे डैडी सब चेक <laughs> करेंगे इसीलिए तीनों बच्चों के नेल्स कट कर लिया मैंने। फिर बुरहानुद्दीन जुम्मा की नमाज़ को चले गया था। फिर मैंने कुछ शूट नहीं किया, मुझे भी नमाज़ सब पढ़ना था। फिर थोड़ा क्लीनिंग कर रही थी मैं घर की। आ, उसके बाद बुरहानुद्दीन आ गया था नमाज़ से। फिर दोनों बच्चे ट्यूशन भी चले गए, उनके पापा छोड़े उनको ट्यूशन को। फिर मैं आमना को सुला के इधर बाहर थोड़ी देर आके बैठी अपनी कॉफ़ी लेकर। थोड़ी देर नहीं, बहुत देर तक बैठी थी, मौसम इतना अच्छा लग रहा था मुझे। और फिर मैं मेरी कॉफ़ी भी एंजॉय कर रही थी। मैंने खाना नहीं खाया, बस कॉफ़ी पी ली मैंने। फिर कॉफ़ी पी के।
मैं वेदर और कॉफ़ी इतना अच्छा एंजॉय कर रही थी, तभी मैंने अंदर से सुना कि बिल्ली की बच्ची इतना चिल्ला रही है। तो मैं सोची कहाँ आमना उठ जाएगी, तो मैं अंदर जाके देख रही थी कि क्या प्रॉब्लम है। आ, वो फिर किचन में अकेली थी, उसको शायद अपने मम्मी के पास जाना था। तो मैंने जैसे ही लाइट लगाई तो फिर वो भाग के चली गई। आ, फिर वो भी सो गई, मैं भी थोड़ी देर रेस्ट कर रही थी फिर।
फिर आमना उठ गई थी सिक्स थर्टी कुछ। आमना उठने के बाद मैं फिर बच्चों को लेकर आ गई ट्यूशन से, फिर हम लोग मम्मी के घर आ गए थे। ये मैंने आमना के लिए बॉटल मंगाई थी, उसकी पुरानी बॉटल अच्छी है वो पुरानी वाली, बट एक डेढ़ साल हो गया वो यूज़ कर रही है, प्ले होम से यूज़ कर रही है, तो मैंने उसके लिए एक नया बॉटल मंगा लिया। और फिर उसको चश्मा भी चाहिए था क्योंकि वो सामने खड़ती है जब भी गाड़ी में जाते हैं हम लोग, तो इसीलिए उसको एक चश्मा भी मैंने मंगा लिया सेफ्टी के लिए, नहीं तो धूल वो सब बहुत जाती है उसके आँख में। तो यहाँ देखिए इतनी खुश हो रही है उसके बॉटल देखकर। आमना से ज़्यादा तो बुरहानुद्दीन और इंसिया ही एक्साइटेड है आमना की चीज़ों को लेकर, दोनों भी बहुत उसको लाड करते हैं, बट सबसे ज़्यादा बुरहानुद्दीन। इंसिया भी करती है लेकिन वो बहनों का थोड़ा रहता ही है, उनका रिश्ता ही अलग रहता है, नोक झोंक का भी प्यार का भी। लेकिन बुरहानुद्दीन तो उसको इतना लाड करता है, इतना वो पैम्पर करता है आमना को। फिर आज रात का डिनर मुर्तज़ा ने बोला था कि वो बिरयानी लेकर आएंगे बाहर से, आ, तो मैं और दीदी हम लोग सोचे कि कल हम लोग चिकन तंदूरी और फिर चिली चिकन नेक्स्ट डे के लिए बना लेंगे, तो वही मैरिनेट कर रहे थे हम लोग, मैं और दीदी मिलकर। हमारे घर पे <laughs> आपको लगता होगा कि हर व्लॉग में मैं तंदूरी की बात करती हूँ, लेकिन हमारे घर पे तंदूरी चिकन सबको बहुत पसंद है, स्पेशली होममेड जो बनता है उसका मसाला वो सभी बहुत शौक़ से खाते हैं, बच्चे बड़े। तो हम कोई भी ओकेजन हो तो मोस्टली चिकन तंदूरी ही बनाते हैं। तो मैंने और दीदी ने सब मैरिनेट करके सब कुछ रख दिया था। फिर मुर्तज़ा ने डिनर लेकर आए, बिरयानी, चिकन बिरयानी लेकर आए थे वो। तो हम सब एक एक करके जैसे जैसा जिसको भूख लग रही है सब लोगों ने डिनर कर लिया आराम से। फिर ये रूम में मैं, इंसिया और आमना सोने वाले थे। मम्मी डैडी का ऊपर भी घर है, तो वहाँ पर मेरी दीदी और उसकी फैमिली सोने वाली थी। तो मम्मी ने ये बेड पे कुछ चावल सुखा के रखे थे, तो वो निकाल रहे हैं ताकि बेड क्लीन करके हम सो जाएं। तो मैं उनको पूछ रही थी ये चावल क्यों सुखा रहे हैं, तो बोल रहे थे नीर डोसा बनाएंगे। फिर मैं आमना को भी खाना खिला रही थी यहाँ पर, और फिर मैं देख रही थी बच्चे सब कितना एंजॉय कर रहे हैं माशाल्लाह से। आ, हम लड़कियाँ कितने भी बड़े हो जाएं, बच्चे कितने भी <laughs> बड़े हो जाएं, बट मायके की बात ही अलग होती है। मैं और दीदी वही बात कर रहे थे कि हालांकि हम ऑलमोस्ट आते ही रहते हैं, मम्मी को मिलते ही रहते हैं, ऐसे नहीं कि बहुत दूर रहते हैं हम लोग, करीब में ही रहते हैं, बट अभी आके रह रहे हैं तो इतनी एक्साइटमेंट हो रही है, इतनी खुशी हो रही है हमको। तो मैं और दीदी वही बात कर रहे थे और फिर हम लोगों ने सुबह के ब्रेकफास्ट की भी तैयारी करने को किचन में चले गए। दीदी ने ही सब इडली का आटा पीस लिया। अच्छा, तो ये था मेरा आज का व्लॉग। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।
वो तो छोड़ा तो कल देख छोड़ो उठा तो वो कहाँ ट्रेन से है तो कैसा था जी? सब मच्छी ट्रेन से है।
आज पहला फर्स्ट नहीं रहती वो।
हम्म।
में दो दिन और ज़्यादा खराब
और होने से ट्रेन है दस घंटे लेट हो वो कुछ गैप ठीक है।
मच्छी का एक ही दिन वो खाने का।
खाने में वो।